दोस्तों, आज हमारा क्वेश्चन है can a triangle is possible whose three angles are 19, 105 and 76। कह रहा है क्या एक ट्रायंगल बन सकता है जिसके एंगल कितने 19 है एक का, दूसरा कितना, एक एंगल 19 है, दूसरा 105 है और तीसरा कितना है 76। क्या ये ट्रायंगल पॉसिबल है, बन सकता है या नहीं बन सकता, ये हमें देखना है। तो हमें कैसा पता लगेगा ट्रायंगल बन सकता है या नहीं बन सकता? तो आपको एक प्रॉपर्टी याद होनी चाहिए ट्रायंगल की। क्या प्रॉपर्टी है? Sum of all angles. All angle में थ्री एंगल्स होते हैं, ठीक है। एंगल्स या angles of angles of triangle equal to 180 होता है। मतलब जो ट्रायंगल के जो एंगल्स होते हैं जितने भी, कितने थ्री होते हैं, एक ट्रायंगल क्या होता है जिसकी थ्री साइड होती है, ये ये ये, इनका जो सम होता है ना एंगल्स का, वो कितना होता है 180 होता है। अगर मैं तीनों एंगल का सम करूं, जब तक अगर 180 ना आए तो ये ट्रायंगल बन जाएगा, अगर इनके क्या 180 आ जाए, क्योंकि ये तीन एंगल्स होते हैं, इनका सम कितना होता है हमेशा 180 होता है। अगर हम सम करके देखें तो कितना होता है 180। अब हमारे पास एक को 19 दे रखा, दूसरा कितना दे रखा 105, तो करेंगे 105, और तीसरा कितना दे रखा 76। इनका सम कितना होना चाहिए इक्वल टू में 180 आना, इन, इन तीनों का सम करके 180 आना चाहिए। तो देखो 105, 76 और 19, देखो 9 और 6 कितना होता है 15, 15 और 5 कितना होता 20। ओके, 20 कैरी 2, 7 1 8, और ये कितना हो जाएगा 9 10, ठीक है, कैरी 1, ये 2। तो देखो सम हमारा आ रहा 200, जबकि मुझे कितना चाहिए था 180, ठीक है, 180 चाहिए तो कह सकते हैं नॉट, ठीक, can a triangle is possible, तो नॉट, आप not possible, तो क्या आ जाएगा not possible आ जाएगा, क्योंकि जब तक हमारा सम 180 ना हो तब तक ये पॉसिबल नहीं है। ओके।